कॉर्पोरेट रडार में बात करेंगे उन्नीस सौ छियानवे में शुरू हुई Hyundai Motor India की। अभी आ, हाल ही में कंपनी का आईपीओ भी आया और Hyundai Motor ग्रुप का हिस्सा है और घरेलू बिक्री के मामले में वित्त वर्ष 2009 से भारतीय पैसेंजर व्हीकल मार्केट की दूसरी सबसे बड़ी ओईएम है। नतीजों की बात करें तो आय में साढ़े सात परसेंट की गिरावट देखने को मिली, मुनाफा पंद्रह परसेंट घटा कंपनी का, मार्जिन पर भी दबाव देखने को मिला है। नतीजों के लिए और क्या रहे हैं अहम ट्रिगर्स और आगे के लिए कंपनी का आउटलुक क्या होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कंपनी के whole time director and CEO Tarun Garg ji. Tarun ji, बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए। नंबर्स इस तिमाही हम देख रहे हैं कि ओवरऑल काफ़ी फ्लैटिश हैं, सपाट तिमाही रही इस बार कंपनी के लिए। क्या वजह थी सर इस धीमी ग्रोथ की?
देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप रिजल्ट देखते हैं कि एक एब्सोल्यूट नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप देखते हैं हमारा H1 का एबिटा मार्जिन वो 13.1% रहा है, जो पिछले साल के मुकाबले 12.6% था हमारा एबिटा मार्जिन H1 का। तो उसमें काफी अच्छी बढ़ोतरी मिली है हमें और इतनी टफ मार्केट सिचुएशन में भी इस तरह का एबिटा दर्शाता है कि जो हमारी स्ट्रेटेजी है, एक डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट का बीच में बहुत अच्छा बैलेंस, दूसरा प्रीमियमाइजेशन, तीसरा कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन, चौथा एसयूवीआइजेशन, इसके हमें एक बहुत अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। अगर आप Q2 की बात करें तो हमारा एबिटा मार्जिन लगभग 12.8% रहा है, जो कि पीयर्स को देखें या एक इवन आप ग्लोबल बेंचमार्क देखते हैं तो एक बहुत ही अच्छा मार्जिन कहलाएगा, बिकॉज़ ये ऐसा क्वार्टर था जिसमें कि बहुत हीट वेव्स या फ्लड्स या ओवरऑल मार्केट में जिस तरह से थोड़ा सा डिमांड स्लगिश थी, वो इंडस्ट्री के डिस्काउंट लेवल्स वगैरह काफी हाई लेवल पे थे और उसके बावजूद भी आई थिंक हम एक नई इनोवेशंस के साथ, कुछ डुअल सिलेंडर सीएनजी और इस तरह की नई इनोवेशंस के साथ अपने डिस्काउंट लेवल्स को बहुत ही कंट्रोल में रख पाए और एक एब्सोल्यूट टर्म्स में एक अच्छे एबिटा मार्जिन को पा पाए। तो यस, अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं तो थोड़ा सा डिग्रोथ दिखेगा आपको, लेकिन एब्सोल्यूट टर्म्स में हमारा मानना है कि ये, ये एक अच्छी परफॉर्मेंस है।
ओके, तो एब्सोल्यूट टर्म्स में कंपनी का कहना है कि प्रदर्शन ठीक ठाक ही रहा है, मार्जिन को लेकर भी कंफर्टेबल हैं। तो सर आप जानना चाहेंगे कि क्या आगे भी जो मार्जिन की रेंज है वो आप ऐसे ही देख रहे हैं 12 से 13 परसेंट की रेंज में, या यहाँ पर कुछ बढ़त का स्कोप आप देख रहे हैं?
देखिए, हम हमेशा ये प्रयास रहता है कि किस तरह से आप मार्जिन एक्सपेंशन कर सकें और आप, आप अगर आप देखते हैं तो हमारा लगभग जब हम इनफैक्ट जब हमने डीआरएचपी भी फाइल किया था तो नौ महीने का पिछले फाइनेंशियल ईयर का हमारा मार्जिन 12.7% था। तो आप देखिए तो एक बेस जो है 12.7% का हमारा एबिटा मार्जिन का था और उसको हम कंटिन्यूअसली प्राप्त कर रहे हैं। इवन इस क्वार्टर में हमने 12.8% पाया है। आगे जाके अगर आप मार्जिन लीवर्स की बात करते हैं तो जो पुणे प्लांट जो कि हमारा अगले साल की जो अक्टूबर से दिसंबर की तिमाही है, उसमें हमारा पुणे प्लांट हमें 1,70,000 की कैपेसिटी दे देगा, जिससे हमारी ओवरऑल कैपेसिटी जो अभी 8,24,000 है, वो लगभग 9,94,000 हो जाएगी और जिससे हमें अपने डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट दोनों वॉल्यूम्स को बढ़ाने में मदद मिलेगी, मार्जिन्स को एक्सपैंड करने में मदद मिलेगी। एसयूवीआइजेशन कंटीन्यूअसली चल रहा है। पिछले कैलेंडर ईयर में हमारा 60% एसयूवी कंट्रीब्यूशन था, इस साल हम ऑलरेडी 68% पे पहुंच चुके हैं। क्रेटा बहुत अच्छा शानदार प्रदर्शन कर रही है, लगभग 16% की ग्रोथ है क्रेटा में। अल्काज़ार फेसलिफ्ट का बहुत बेहतरीन रिस्पॉन्स मिल रहा है। क्रेटा ईवी अगले क्वार्टर में आने वाली है, जिससे हमें फर्दर एसयूवीआइजेशन में मदद मिलेगी। कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन में हम बहुत you know प्रयास कर रहे हैं कि जिस तरह से अपनी कॉस्ट में और कटौती कर सकें। तो आई थिंक इन सब प्रयासों की वजह से हमारा ये मानना है कि एक अच्छे एबिटा मार्जिन को हम आगे भी प्राप्त करने में सफल हो पाएंगे।
ठीक है, तो मार्जिन में यहाँ पर और सुधार देखने को की उम्मीद की जा रही है मैनेजमेंट की तरफ से। तरुण जी, अगर एचएमआई यानी कि Hyundai Motors India की बात करें तो वो एक्सपोर्ट हब है Hyundai ग्रुप का। आ, ऐसे में आने वाले समय के लिए एक्सपोर्ट को लेकर क्या आउटलुक होगा आपका?
देखिए, अगर आप Hyundai India की बात करते हैं, जब से हमने भारत देश में कदम रखा है, एक्सपोर्ट्स हमारी एक बहुत ही इंटीग्रल पार्ट हमारी स्ट्रैटेजी का रहा है और हमने बहुत ही उस पर फोकस रखा है। यस, आपने हब की बात की, बिल्कुल सही कहा आपने। इमर्जिंग मार्केट्स के लिए एचएमआई जो है वो एक प्रोडक्शन हब बन गया है। 80 से ज्यादा देशों में हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और जब मैं इमर्जिंग मार्केट्स की बात करता हूँ, ये Middle East, Africa, Central and South America, Asia, जहां पर कि कस्टमर प्रेफरेंसेस काफी हद तक भारत के जो कस्टमर्स हैं उनकी प्रेफरेंसेस से मिलती जुलती हैं और यही हमें सफलता दिलवा रही हैं। अब अगर हम बात करते हैं, जैसे अल्काज़ार फेसलिफ्ट अभी हमने लॉन्च किया, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। अब हम एक्सपोर्ट की अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं उसमें। एक्सटर की बात करें, पिछले साल हमने डोमेस्टिक मार्केट में निकाला था इस गाड़ी को, बहुत शानदार प्रदर्शन किया इस गाड़ी ने। अब हमने साउथ अफ्रीका में इसको लॉन्च किया है, उससे हमें वॉल्यूम और ऑर्डर मिलने लगे हैं। जैसे आपको बताया, पुणे प्लांट से हमें और मदद मिलेगी अपने वॉल्यूम को बढ़ाने की। तो कंटिन्यूअसली एक्सपोर्ट पे हमारा फोकस है और हमारी जो करेंसी है वो डॉलर है और आप देख ही रहे हैं यूएस डॉलर बहुत ही स्ट्रांग है, तो इससे हमें बहुत मदद मिलती है अपने मार्जिन्स को भी एक्सपैंड करने में और एक हेज हो जाता है वो, क्योंकि जो हमारे एक्सपोर्ट से डॉलर मिलता है वो हमारे इंपोर्ट को हेज करने में मदद मिलता है और हमें एक स्ट्रांग डॉलर से भी हमें अपनी मार्जिन्स को एक्सपैंड करने में मदद मिलती है। तो मेरा मानना है कि गोइंग फॉरवर्ड जिस तरह की बेहतरीन क्वालिटी हमारा प्लांट प्रोड्यूस करता है, जो कि एक बेंचमार्क है, जिस तरह का हमारा कॉस्ट स्ट्रक्चर है, वो हमें आगे भी फ्यूचर में भी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने में मदद करेगा।
ऑलराइट तरुण जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए और नतीजों पर और ग्रोथ आउटलुक पर भी हमारे साथ चर्चा करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।